अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। Welcome to my channel Zaika Nirala. आज की वीडियो थोड़ी डिफरेंट है। मैं गई थी cooking competition में और अल्हम्दुलिल्लाह कंपटीशन में मेरी position भी आई, तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों के साथ भी ये recipe शेयर की जाए। मैं बना कर लेके गई थी Singaporean rice, जो कि बहुत ही मज़ेदार से तैयार हुए थे। तो चलें स्टार्ट करते हैं। recipe मैं तमाम घर से बनाकर ही लेकर गई थी, वहाँ जाके बस मैंने प्रेजेंटेशन दी थी। सबसे पहले हम स्पैगेटीज़ को बॉईल कर लेंगे। स्पैगेटी को बॉईल करने के लिए पहले हम पानी में अच्छा सा बॉयल आने देंगे। जब पानी में बॉयल आ जाएगा तो हम नमक और थोड़ा सा कुकिंग ऑयल इसमें शामिल करेंगे। कुकिंग ऑयल हम 1 to 2 table spoon शामिल करेंगे और नमक आप लोग अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें शामिल कर सकते हैं। जब स्पैगेटी हमारे अच्छे से बॉयल हो जाएंगे 5 से 7 मिनट में, तो उसके बाद हम इसे ये पानी में से निकाल लेंगे और स्ट्रेनर में रख देंगे। और इसके ऊपर हम ठंडा पानी भी डालेंगे ताकि ये आपस में चिपके ना, और स्ट्रेनर में ही इसे रखा रहने देंगे ताकि इसका तमाम पानी निकल जाए। अब हम चिकन तैयार कर लेते हैं Singaporean rice के लिए। तो उसके लिए हम लेंगे एक दरमियाने साइज़ की प्याज और उसे कट कर लेंगे। प्याज को हमने इस तरह से स्क्वायर शेप में कट करना है और 1 से 2 मिनट में हम प्याज को सॉफ्ट करेंगे। हमने गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, मीडियम टू लो फ्लेम पर हम इसे सॉफ्ट करेंगे। और उसके बाद हम इसमें शामिल करेंगे लहसुन का पेस्ट 1 टेबल स्पून। इसमें अदरक का पेस्ट शामिल नहीं होगा, सिर्फ़ और सिर्फ हम लहसुन का इस्तेमाल करेंगे। लहसुन और प्याज डालने के बाद अब हम इसमें शामिल कर देंगे आधा किलो बोनलेस चिकन। चिकन डालने के बाद अच्छे से इसकी भुनाई करेंगे ताकि तमाम एक्स्ट्रा पानी ख़त्म हो जाए। साथ ही साथ हम इसमें मसाले भी शामिल कर देंगे। जो मसाले इसमें जाएंगे वो मैं आपको बता देती हूँ। हमने लिए है कुटी हुई लाल मिर्च 1 टीस्पून, काली मिर्च का पाउडर हाफ़ टी स्पून, हल्दी पाउडर क्वार्टर स्पून और चीनी इसमें शामिल करेंगे क्वार्टर स्पून। हाफ़ टी स्पून हम लेंगे लाल मिर्च का पाउडर और हाफ़ टी स्पून हम इसमें लेंगे गरम मसाला। मिर्ची और नमक आप लोग अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें शामिल कर सकते हैं। नमक भी इसमें जाएगा हाफ़ टी स्पून। अभी मैंने इसमें नमक नहीं डाला है, वो मैं बाद में शामिल करूँगी। और साथ ही साथ इसमें शामिल करेंगे 1 table spoon vinegar, 1 table spoon soya sauce और 1 table spoon red chilli sauce. ये तीनों चीज़ें हम इसमें शामिल कर देंगे। साथ ही साथ मैंने इसमें शामिल कर दी है 2 टेबल स्पून टोमेटो केचप। इन तमाम चीज़ों को डाल के मिक्स करेंगे। मैंने इसमें पानी शामिल नहीं करा है, मेरे पास ये फ्रीज़ चिकन थी तो उसमें से ही इतना ज़्यादा पानी निकला था। तो हम इसी में इसकी भुनाई कर लेंगे हाई फ्लेम पर, लो फ्लेम पर नहीं पकाना है। चिकन का तमाम पानी अब ड्राई हो चुका है, आप लोग देख सकते हैं।
चिकन हमारी अब रेडी है, हम इसका फ्लेम ऑफ कर देंगे। अब हम इसके नेक्स्ट स्टेप पर आते हैं। इस recipe के बहुत सारे स्टेप हैं, तो अब हम इसकी सॉस तैयार कर लेते हैं। सॉस तैयार करने के लिए हमने ली है 1 cup mayonnaise, 2 tablespoon tomato ketchup और फ्यू ड्रॉप्स हम इसमें शामिल करेंगे, 4 to 5 drops तकरीबन रेड सॉस के, रेड चिली सॉस के, और इन तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये हमारी मज़ेदार सी सॉस अब तैयार है। बहुत ज़्यादा चीज़ें सॉस में नहीं जाती हैं। सॉस वाला स्टेप हमारा अब कंप्लीट है। इनको और ग्रीन चिलीज़ को फ्राइड कर लेंगे। लहसुन मैंने लिया है आधा कप के करीब और ग्रीन चिलीज़ मैंने ली हैं 10 to 12। Green chillies आप लोग अपने टेस्ट के हिसाब से कम और ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन लहसुन की क्वांटिटी इतनी ही रखिएगा क्योंकि इसमें लहसुन का जो अरोमा आता है उसी से ही इस recipe का टेस्ट एनहेंस होता है। लहसुन और ग्रीन चिलीज़ हमारी अब अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुकी हैं। अब हम एक बाउल में ग्रीन चिलीज़ और लहसुन को निकाल लेंगे। अच्छी तरह से हमने इसका तमाम तेल रिमूव कर देना है, तेल के बगैर ही निकालना है। अगर आप लोग चाहें तो लहसुन और ग्रीन चिलीज़ को स्ट्रेनर में भी रख सकते हैं ताकि इसका ऑयल अच्छे से रिमूव हो जाए। अब हम इसके नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं। मैंने ली थी 2 हरी प्याज, उसका वाइट वाला पार्ट और ग्रीन वाला पार्ट दोनों को अलग अलग हमने कट किया है। साथ ही साथ अब मैंने ली थी आधा कप बंद गोभी, 2 अदद गाजरें और 1 शिमला मिर्च। इन तीनों चीज़ों को मैंने मिक्स कर लिया है। अब हम इन सब्जियों को सौते कर लेंगे। 2 to 3 table spoon हम लेंगे कुकिंग ऑयल और उसमें शामिल कर देंगे लहसुन। 1 टेबल स्पून हमने सिर्फ़ और सिर्फ इसमें लहसुन का इस्तेमाल करना है, इस recipe में अदरक का इस्तेमाल नहीं करना। साथ ही साथ हम इसमें हरी प्याज का वाइट वाला पार्ट डाल देंगे। 1-2 मिनट के लिए इसे सौते करेंगे और उसके बाद हम इसमें दूसरी सब्जियां शामिल कर देंगे। और सब्जियों को हमने हाई फ्लेम पर ही पकाना है, मीडियम या लो फ्लेम पे नहीं पकाइएगा। 2 से 3 मिनट के लिए हम इसे हाई फ्लेम पर इस तरह से पकाएंगे। बहुत ज़्यादा हमने सब्जियों को कुक नहीं करना है। साथ के साथ अब हम इसमें मसाले भी शामिल कर देंगे। 1 टेबल स्पून मैंने इसमें शामिल किया है सिरका, 1 टेबल स्पून इसमें शामिल करेंगे सोया सॉस और 1 टेबल स्पून ही हम इसमें चिली सॉस शामिल करेंगे। इन तीनों सॉसेस को डालने के बाद अब हम इसमें शामिल करेंगे नमक शामिल करेंगे। नमक हम इसमें शामिल करेंगे 1/4 स्पून। काली मिर्च का पाउडर हम इसमें 1 टीस्पून शामिल करेंगे। आप लोग काली मिर्च की जगह सफ़ेद मिर्च का पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और उसके बाद हम इसमें शामिल करेंगे chicken powder 1 teaspoon. Chicken powder की जगह आप लोग चिकन क्यूब भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जब भी हम चिकन पाउडर या चिकन क्यूब इस्तेमाल करते हैं तो इस बात का ख्याल रखा करें कि इसमें नमक मौजूद होता है, तो फिर नमक उस चीज़ में कम ही शामिल किया करें। इन तीनों चीज़ों को मिक्स करेंगे और इसके बाद हम इसमें शामिल करेंगे कुटी हुई लाल मिर्च। ये ऑप्शनल है, आप लोग चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। थोड़ा सा इससे टेस्ट इन्हेंस हो जाता है। हाफ टी स्पून मैंने इसमें शामिल करी है कुटी हुई लाल मिर्च और उसके बाद हम इसमें शामिल कर देंगे बॉइल्ड स्पैगेटी।
बॉयल स्पैगेटी इसमें डालने के बाद इन तमाम चीज़ों को मिक्स करेंगे। फ्लेम हम अभी ऑफ़ नहीं करेंगे। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो उसके बाद हम इसका फ्लेम ऑफ कर देंगे। अगर आप लोगों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। साइड में बेल का आइकॉन है, इसको ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। स्पैगेटी मैंने 150 ग्राम्स यूज़ करे हैं। अब तमाम चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं, तमाम मसाले, स्पैगेटी और सब्ज़ियाँ। अब हम इसका फ्लेम ऑफ कर देंगे। अब हम अपनी रेसिपी के नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं। अब ये हमारी रेसिपी का लास्ट स्टेप है, चावल बॉईल करना। मैंने 1.5 पाव चावल लिए थे। चावलों को अच्छी तरह से वॉश करके आधे घंटे के लिए भिगो दिया था। उसके बाद मैंने चावलों में पानी, नमक और ऑयल डाला है। जब इसका पानी ड्राई हो जाएगा तो उसके बाद मैं चावलों को दम लगा दूंगी 10 से 15 मिनट के लिए और हमारी ये रेसिपी तैयार होगी। अब हम जब cooking competition में जाएंगे तो तभी इसकी प्रेजेंटेशन करेंगे। cooking competition मेरे बेटे के स्कूल में था, आप लोग देख सकते हैं ये मेरे बेटे का स्कूल है। हमने तमाम तैयारी घर से ही कर ली थी, डिश हमारी पूरी तैयार थी, बस हमने स्कूल जाके प्रेजेंटेशन देनी थी। वहाँ पे हमें कुकिंग और फ्राइंग अलाउ नहीं था, तो इस वजह से सिर्फ़ और सिर्फ हमने प्रेजेंटेशन देनी थी। हमारे पास हाफ़ आवर का टाइम था। तो अब हम स्टार्ट करते हैं प्रेजेंटेशन। मैं इस तरह से बॉक्सेस में तमाम चीज़ें ले गई थी। एक बॉक्स में मैंने राइस रखे थे, एक बॉक्स में चिकन और फ्राइड गार्लिक रखा था, एक बॉटल में सॉस रख ली थी और स्पैगेटी और वेजिटेबल्स मैंने एक बॉक्स में रखी थी। अब मैं आपको बताती हूँ कि मैंने किस तरह से इसकी प्रेजेंटेशन दी थी, Singaporean rice किस तरह से सर्व किए जाते हैं। सबसे पहले प्लेटर में जो प्लेन राइस हमने बॉईल किए थे उसे मैंने रख लिया है। उसके बाद मैं इसके ऊपर सॉस डालूँगी। इसकी सॉस का और जो लहसुन, फ्राइड लहसुन है, उसका जो टेस्ट है उसी की वजह से Singaporean rice का टेस्ट जो है वो इन्हेंस होता है। उसके बाद मैंने इसमें शामिल कर दी थी फ्राइड वेजिटेबल और स्पैगेटी। इस तरह से मैंने चावलों के सेंटर में रखा था। उसके बाद मैं इसके ऊपर रखूँगी चिकन जो मैंने तैयार की थी और उसके बाद अगेन मैंने इसके ऊपर सॉस डाली है। सॉस डालने के बाद मैं दोबारा इसके ऊपर थोड़े से स्पैगेटी रखूँगी, बहुत ज़्यादा नहीं, और साइड साइड पे जो जगह नज़र आ रही है इसको हम चिकन से फिल कर देंगे। उसके बाद अब हम इसके ऊपर शामिल करेंगे फ्राइड गार्लिक और ग्रीन चिलीज़। हमने फैला के डालना है, सब तरफ लहसुन और हरी मिर्चें जाएँ। उसके बाद जो साइड पर खाली जगह थी मैंने उसके ऊपर इस तरह से ये चिकन रख दी है और बीच में मैंने थोड़ा सा लहसुन और ग्रीन चिलीज़ जो फ्राइड की हुई थी वो रखी हैं, आप लोग देख सकते हैं। और उसके बाद मैंने अगेन इसके ऊपर बहुत सारा सॉस और जो हरी प्याज थी उसका ग्रीन वाला पार्ट मैंने गार्निशिंग के लिए यूज़ करा और मेरे ये Singaporean rice अब तैयार हैं, आप लोग देख सकते हैं। कंपटीशन में 2 जजेस थी, उसमें से एक जज ये वाली मैम थी जो मेरी डिश इस वक्त टेस्ट कर रही हैं। इनको बहुत ज़्यादा पसंद आई थी ये डिश।
ये बार बार मुझे कह रही थी कि इनकी बेटी को भी Singaporean rice बहुत ज़्यादा पसंद है। इन्होंने मुझसे recipe भी इसकी पूछी। अब मैं आप लोगों को दूसरी मदर्स का भी दिखाती हूँ कि दूसरी मदर्स क्या डिशेस बना के लाई। सभी ने बहुत ज़्यादा मेहनत की थी।